पाकिस्तान फोर सेल यह इस तरह की खबरे उड़ती वी आरी बहुत सारे आडिकल्स ने यह खबर शाया की है कि पाकिस्तान को बेचा जा रहा है पाकिस्तान को खरीदने वाले भी हमारे अपने कतर और यूई हैं गैस मैं बताता चलू आपको के हमने अपने एरपोर्ट से हमन पाकिस्तान के असासों को बेचा जा रहा है अगर मैं बात करूँ कराची पोड की कराची पोड का 85% यूई को चला जाएगा कतर और यूई पाकिस्तान के आदे से जादा चीजों को खरीच चुके हैं और मजीद हम बेचने जा रहे हैं क्या कहना चाहेंगे इस देखी यह जो शुरू दिन से मेरे भाई इस मुलक के साथ एक नदीदा कुवते हैं जो अन देखे हाथ हैं जो मुलक साथ खिलवार कर रहे हैं मैं यह समझता हूं कि इसकी फॉंडेशन में क्या सी ऐलिमेंट से जो जिसको के नद इसको बदखाहों की नद रखा गई है एक्शली यहां पर पॉबलक को लूटा जा रहा है और जो अश्राफिया है इस मुलक की जो अरिस्टो क्रेसी है उसको पाला जा रहा है यह जीव सिस्टम में में अभी आसा नहीं है आप तो मेरे भाई इसादारे की बात करते हैं देखिए वह टाइम था जब हमने चाइना को जो लो बाद हो चुके हैं ठीक है जी ना हमारा देखिए ना हाना कोई भी अदारा ऐसा नहीं है जिसको हम कह सकें देखिए आई-म-फ के क्लश्च में हम जक्ड़े हुए है और इस वक्त इंडिया जो है वो कहां पे जा रहा है बंगलादेश की जो जीडीपी है वो कहां पे जा रही है और आप हमसाहे मलकों में देख लें कि हम अफवानिस्तान से भी नीचा है वो डियू वेली होके नीचा चुकी है तो इससे बड़ी जो है बदबख्ती जो है इस मुल्क की क्या हो सकती है कि खाके में बदहन कि यह मुल्क जो है खुदाना खास्ता किसी तूट फूड की सब्सक्राइब करें तो इनके नेताओं को लीडरों को चाहिए कि कम अज कम आप जो बचया कुछा सिस्टम इसको बचा लें पहले के एक दफ़ा इंडिया भी गया था आई-म-फ के बास लेकिन सर उन्हों आप टाइम से पास सीखा हम क्यों नहीं सीख पाए यह हमारे तकर वहां पर आप सिस्टम देख लें हमारे दिवार के उस साइड़ पर इंडिया वर बसता है उन्हों ने कभी भी जमूरियत या प्लिटिकल सिस्टम को डेयरेल नहीं होने दिया वहां पर कभी भी नदीदा कृटें या जिस्तें को छलाई मखलू कहते हैं वो कभी भी आकर ज किसी दूसरे के जो है वो काम में टांग डा के करता है ठीक है जी ना मिल्टरी अपना यहां पर हक अदा कर रही है ना जुडिशरी स्थ देख रही है अब देखिए आप अलेक्शन का मसला है सुप्रीम कोट नहीं नाइटी डेज में एलेक्शन करा दे हमारे जो है टस्वास सुप्रीम कोट होंगे ठीक है उसकी उसकी एड करेंगे साब सुप्रीम कोट की एड करेंगे उसकी मदद करेंगे और यहां पर सुप्रीम कोट आला त्रीन अदार है उसकी बाद को नहीं मान रहा तो इसके इससे बड़ी जो है और नाडर नहीं है जी कुछ भी नहीं है जी वही एक सो कितने नंबर तीस आपको ज्यादा जानते हैं आप माशला जर्नलिस्ट हैं एक सो तीस बतीस को इस से बड़ी परशानी की बात और क्या होगी कि हम जो है वो बहुत लोगा जले हम स्टेग्नन ना होते हम इंटेक्ट ना होते हम पीछे तो ना जाते आगे अगर नह सेल इस तरह की भी खबरे सुनने को मिल रही है लेकिन कभी इंडिया की तरफ से ये बात सुनने को नहीं मिली कि उसने अपने पॉर्ट इंडिया को गिरिवी रखवा दिया सोरी अमेरिका को गिरिवी रखवा दिया यूई को गिरिवी रखवा दिया हम अपने चीजें माली करेंगे रूल्स को फॉलो नहीं करेंगे तो छोटे तपका कहां से करेंगा मैंसर वही अर्श कर रहा हूं ना कि यहां पर जिनों ने अवाम का तहफ़ज करना है अवाम का ख्याल लखना है वो खुद अपने तहफ़ज के लिए रोज देखें आप पारलिमंट में कितने कवनी कवनीन रोज बनते हैं कभी कभी अवाम का देखा अपने आटा घीज यह किचन की चार पंच चीज़ें नहीं दे रहे ठीक है ना यह आटा घीज चीनी मर्चें बिचारे लोग खतकुशियों पर मजबूर हैं तो डेली अपने अपने तहफ़ज के लिए इसी के पिचे हो गई है कि जनाब वह जो श्राफियां ना वह सूचे समझे मनसूबे के तएग्याद इसको मार रहे हैं मौशी कतल कर रही है Irmajee कतल खके रहे हैं और भूकयप फलासका खुदे मुऐर पदा कर रहे हैं तो यह इस इसमें यह इस सारी बहुत... बहुत शुक्रिया सर बहुत अच्छा लगा आपसे बात करके तैंक्यू सो माच नाची टॉग विदिए अस्वान कुम जी वालेकुम स्लाम अस्वान कुम नाम आपका मुहम्मद आफ्ता नवीद गुजर भई जबर्दस हो गया बेसिकली बात करने का परपस है कि पाकिस्ता अब मा के अंदर यूई और कतर शामिल हैं हमारे बंदरगा हमारे इसलामबाद एरपोर्ट कराची एरपोर्ट और बहुत सारी चीज़े ऐसे हैं जिनको मैं गिनवा हूँ आपको तो बहुत टाइम लग जाएगा आइससे क्या करने जा रहे हैं बेसिकली देखें फरस्ट ज्यादा शराब जो ले रहे हैं करजा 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 कर्जा ले रहे हैं ये बी एक वज़ा है कि उनकी किस्ते ओं को रिटर्न करने के लिए हमें इसलारे मुलकी जो असासें उनको दौब लगाना पढ़ रहा है देखें आपके स्वाल में मेरा जवाब है आपने खुद ही कह दिया कि एशिया में जो चीजें फुरुखत कर रहा है आपने बताया है जो राच्ची बंदरगा होगी और मुक्तलिव चीजें होगी इसमें कोई ढ़की चुपी तो बात है यह नहीं आपके सामने सारे हलात हैं सरक्मस्टांसिस ऐसे हैं नो डाउट यह सारी चीजें जो रियलिटी पे बेस करती हैं तो इसमें कोई दो राए नहीं है जो हलात है पट्रोल रात का रेड़ देख लें आप क्या कहां से कहां चले गया कभी यही जुमला हकुमत जो है ऐसे कहती थी कि यह देखे रातो रात रात की तरीक में अमरान खान ने क्या से क्या कर दिया रेड़ कर दिया लेकिन इसमें तो कोई दो डगी बाद नहीं है यह जुमला हकुमत है मुलक का बेड़ा गर कर दिया फिर भी हम एक अच्छे की विद्ध रखते हैं वो हमें खान से है वो इंशाला जरूर करेगा आपके मुलक जो है, आल्लाओ नेका है कि जो अमीद का दामनिसान को नहीं छोड़ना चाहिए, बेहतरी की तरफ जाना चाहिए लेकिन बहुत सी कमियां कताईयां हैं, जो हमें बेहतर करनी चाहिए, लेकर हमें इस पर वर्क भी करना चाहिए, बिएंगे हुमन, बिएंगे पा कर लेंगे कि हम उनका मुकाबला कर सकते हैं अलहमदुलिल्ला हम उनसे आगे हैं बीएंगी मुसलिम मुसल्मान का तो जजबा वह काफर से तो कहीं बेतर है उससे आज भी हम आगे हैं जो मर्जी हिला तो आपको क्या लगता है देखे मैं भाई की बात से थोड़ा इक्तलाफ क ज़िए थी कि जो इंडिया है वो दुनिया का यानिके पांचवा बड़ा मुलक बन गया है माइश्यत और दूसरे नंबर पर यह गाड़ी यह निके निए निए उन्टी आप अटो मूबील इंड़स्ट्री वो दूसरे नंबर पर तो यह देखें वह तो हमारा और उनका क जाता रहना चाहिए हम मैंनत करें अपने से अलहमदुल्ला हम मैं तो अपने पेशे से रिलेटिटीट वह लायरूम हम तो अपने इससे का जो दिया जला रहे हैं इनसाफ के लिए तो कर रहे हैं बकाया फिर वह आपको पता है यह निए सुनने को क्यों नहीं मिले कि हमारा ठीक है ना वो पाकिसान की यह निए के वो कैबनेट में यह बिल पास हुआ कि हम उसे प्लज करना चाह रहे हैं तो यह क्या है कि यहीं लोग हैं पाकिसान के जो काली बेड़े हैं कुछ वही ब्रॉकर बनके उदर खड़े हो जाते हैं वो टकेट हो करी हैं जो हजारों लग लाखों और बो डॉलर की जो चीज अवो टकेट हो लिए जलती है तो यह बैसिकली इनका इंट्रस्ट किसी ना किसी हब तक जरूर है इन चीजों में पावरफुल तो है इंडिया आखिरकार नहीं पाकिसान पावरफुल नहीं पाकिसान पावरफुल है जजबे को साइड पर यहां पर जजबाती होंगे यह वाते करेंगी अगरने यहां पर हमारे पास आपनी खाने की रोटी नहीं तो हम उनका में उनका मुकित पहले बोल दिया कर दिया हमें जो अच्छे की मीदा हो अमरान खान से है इन्शालला खान हमारा दिबारा वजीर आजामाएगा बेटर की तरफ जाएंगे यही मेरे बात समझ में आगी है आगी है बिल्कुल आगी है हम से जादा स्रोंग है ना पाकिसानी स्रोंग है नहीं इंडिया देखे सब्सक्राइब कर देने का बहुत अच्छा लगा आप लोग से बात करके तैंक यू सो मच अना सब्सक्राइब क्या हाला चल रहे हैं बस अला का शुकर है जी गुजारा हो रहा है मुलक तो नहीं सही चल रहा है बहुत बड़ी खबर आगी जिसके आप सोच भी नहीं सकते खबर आगी है पाकिस्तान फॉर सेल हाँ ये तो आज से नहीं ये तो पुरानी खबर है आज आपको पहली दफ़ा बताए चलिए जबके हम अरे इलम के मताबक हम तो कब्च के बिक चुके हैं हर चीज बिक चुकी है जिस कौम का जमीर बिक चुका हो उसकी हर चीज बिक हम कहते हैं कि मुस्लिम उम्मा सब एक है मुस्लिम उम्मा जैसा कोई हाई नहीं तो सर खरीदने वाले भी मुस्लिम उम्मा में सही है यूई और कदर मुहरम का महीना चल रहा है तो मैं एक बात कहना चाहूंगा इमाम हुसेन के मुकाबले में कौन थें सिर्फ मुझे इतना बता दे कि उसके मुकाबले में कौन थें बस इतना सा मेरा जवाब इतना है कि अगर इमाम हुसेन के मुकाबले में मुसल्मान हो सकते हैं तो हम तो कुछ भी नहीं है तो हमारे मुकाबले में भी वही है जब तक हम अपने जमीर की आवाज नहीं सुनेंगे इस मुलक को इसलाम के मताबग जिसके लिए हमने बनाया है कि पाकिस्तान का मतलब क्या ला इलाह इलाला उस पे लेके नहीं आएंगे तब तक बाकी सारी चीज़े बेमाइनी हैं अगर हमने सिर्फ फुराक पे रहना है जीने के लिए रहना है तो वो तो जानवर भी रहते हैं सर इंसानों में और जानों में कुछ फरक होना चाहिए सर फिर हम कहते हैं कि हमने मुकाबला करनें इंडिया से सर इंडिया का मुकाबला छोड़ दें हवाई बातें मत करें सर सर यहां पर मैं यकीनन कह सकता हूँ सर आप थोड़ा सा आगे आएंगे एक मिट आईएगा एक मिट है एक मिट सर क्या लगता है कि आपको हम इंडिया का मुकाबला कर सकते है सर देखे हमारी फौज में ताकत बहुत ज्यादा है लेकर हमारे पाकिस्तान में मुकाबला कर सकते हैं मुकाबला हमारी फौज जो है इतने जजबे बाली है हमारे पाकिस्तान मुसल्मान में इतना जजबा है कि हम मुकाबला कर सकते हैं इंडिया कुछ नहीं है हमारे लिए लेकर मुनाफिक हमारे उपर बैठे हैं मुकाबला किस सेंस में कर सकते हैं आपने का आर्मी के लिया से तो सर आर्मी उनकी डबल है हम से अगर आप बात करेंगे वैपन वैपन उनके अगर महिष़त के रिलेटट भी नहीं कर सकते तो जो पहले हुँआ था पाकिस्तान उनसे हरा था शहीद हो गया था लेकर पाकिस्तान उनसे मुल्क नहीं दी गा था सर हकीकत ऐसे ही है हम जजबे से लड़ते हैं हम तलवारों से नहीं हमारे जजबा है अगर हम उनसे वेपन में कम हैं तदाद में कम हैं तो सर मुसल्मान हर जगा में तदाद में कम हैं 313 से लेके सलाओ अधिन ऐयूबी देख ले आप उनकी बात करने हैं सर जहां से इस्लाम की शुरुआत भी सर उनके अंदर यामानदारी भी हमसे जादती सर अगर हमारे पाँ जमीर ही नहीं है आज जमीर आ जाए आज हमारे अंदर जजबा वापस आ जाए तो सर आप छोड़ें इंडिया छोड़ें किसी दुनिया का बड़े सा बड़ा मुलक बड़े से बड़ी आरमी लिए तस्वे की बात कर रहे हैं नहां पर हमसे जादा मुसलिम से हैं बिल्कुल है बिल्कुल है तो सर अपने मुलों के डिफेंड नहीं करेंगे बिल्कुल डिफेंड करेंगे तो सर अल्ला ताला क्या काफरों का अल्ला ताला नहीं है सिर्फ मुसल्मानों का अल्ला ताला मांगे लोग हैं सर, कोट पहन लिया लिकल भीक मांगते हैं, वजार्ते ले ले लिती है भीकल मांगते हैं, यह आदत जब तक दूएं करते हैं जलजल़ा आजए, दूएं करते हैं सलाव आजए, क्यों बाहर से डालर आएंगे, जब तक ये सब्सक्राधर्दाधर्च का आप ये सबसक्राइब करें कि बाद्ट है। उसमें अमेरिका भी शामिल था, उसमें और मुमालिक शामिल थे, हमारे साथ सिर्फ अपना वो था, अंग्लेंड था, दूसरों के कंदे पर बंदूग नहीं चलते हैं, हम अपना बताएं कि हम कितने पानी में थे, लेकर हमारे मुनाफ़क लोग बीच में शामिल थे ना किसने किया, हम सर एक बहुत बड़ी कोट है, बहुत बड़े पड़े लिखे आदमे की, कि लूजर्स आलसो मैस इस्क्यूजिस, क्या हम इस्क्यूजिस बना रहे हैं, मैं अपनी बात यहीं पर खतम करूँगा, कि जब तक आप अपने अंदर होसला, जजबा और एमान कर दिया और उसके साथ अमल करना शुरू कर दिया, बाकी सारी चीज़ें छोटी हो जाएंगी सर, यह मुलक इतना जर्खेज है, इतना जर्खेज है, कि हम सुपर पावर क्या वर्ल्ल नमबर वन बन सकते हैं, लेकिन अगर हम हज़रत मुहम्मद से लिखे पर अमल करेंगे, सर, एक सवाल यहां पर और बे बनता है, मेरा लास्ट कोशन उसके बाद आपको इजाज़त है, गाड़ी तक पीछे खड़ी वो हेटी नहीं है, सर, सवाल मेरा यह है कि आपने कहा कि हम सबसे अफजल है, हम कौम सबसे अफजल है, सर, यहां पर पाकिस्तान की बात हो रही है अगर हम इतने ही जादा स्ट्रोंग होते, तो क्या आज हमारे फोरें डिजर्व, हजार बिलियन डॉलर्स ना होते, अगर हमारे आईटी इंडिस्ट्री में हम दुनिया को बेट कर रहे होते, हम अपने असासे बेच रहे होते, हर चीज़ के अंदर, हमारे नभी जब आये तो उन्हों ने भी उस टाइम के मताबिक, अल्लाद अले ने उनको वो कैबेवल्टी वाल